उत्तरप्रदेश का कुशी नगरजिला, नाराहिनी नदी की बाड में गुरुवार रात लगभग देड़ सो लोगों के साथ नाव फस गई लेकिन इस्थानिय लोगों की हिम्मत और सूजबूज से सुबह तक सभी को बचा लिया गया प्रशासन और NDRF की टीम ने लोगों को रेस्क्यू करने में मदद की यह घटना तमकुही राज तहसील शेत्र की है जहां खेती के काम से देर शाम घर लोट रहे लगभग देर सो लोगों से भरी नाव तकनीकी खराबी के कारण नदी की बीच धार में फस गई थी नदी की बीच धार में फस कर नाव बहने लगी बताया जाता है कि नाव के डीजल का फाइप फट जाने से डीजल बह गया और नाव का इंजन बंद हो गया इसके बाद नाव में सवार लोगों में दहशत फैल गई नाव तेज धारा के साथ बहने लगी नाव में सवार लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया जिसे सुनकर इस थानिय लोगों ने हिम्मत और सूजबूच दिखाई और छोटी नावों के सहारे लोगों को किनारे ले जाने में जुट गए परशासन और ग्रामीरों ने नावों में फसे आधे से ज़्यादा लोगों को रेस्क्यू कर बाहर निकाल लिया सूचना पर NDRF की टीम पहुची बाकी बचे हुए लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला इंजन फैल हो जाने के कारण बीच मजदार के फस गई है और उनको रेस्क्यू करने की जुरूरत है गुर्ख पुर्ख के जो NDRF के अंदर है उससे हमने तबकाल टीम रुवाना करी और टीम लगवग दो बजकर बीस मिन्ट पे यहां पहुची और अगले दस मिन्ट में हमने अपना उपरेशन लांच कर दिया क्योंकि जो लीड थी रोड से बंदे से और नदी तक वो काफी कट्रिंटी रात को अंदेरे का समय था और साथ ही साथ पानी कहीं बोट चलने लाइक था और कहीं नहीं था इसके बावजूद हमारे रेश्क्योर्स ने अपनी जान पर खेल कर लोगों के पास पहुंचे हैं जरूर्त मंद लोगों के पास उनको रात से ही रेश्क्यू करना शुरू कर दिया था दरसल तमकोही राज तहसील का अमुवा खास भगवानपुर बन रहा संपूरा नगर बकसर गाओं के तक्षण तरफ के किसान अपनी खेती देखने और खेती करने के लिए बड़ी संख्या में नदी पार कर रेता शेत्र में जाते हैं वे सब ही अपना काम खत्म कर शाम को वापस लोटाते हैं बार के वक्त उनके आने जाने का काम ना उसे चलता है इसी बीच यह घटना होई लेकिन सब ही को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है